नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी सहेली पर। आज मैं लेके आई हूँ बचे हुए चावल के बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा पापड़ बनाने की रेसिपी। और यदि आपके घर में भी चावल बच जाते हैं, यदि कोई खाना खाने वाले हैं तो उन्हें खिला दें, और नहीं है यदि ये फेंकने के कगार पे हैं तो चावल को फेंके ना। इसका बहुत ही ज़्यादा टेस्टी papad chips, कुरलई, इसका बहुत ही ज़्यादा रेसिपी आप तरह तरह के बना के रख सकते हैं। थोड़ा सा भी यदि आपके घर में चावल बच रहा है तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखें। जब थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए तो आप इसका पापड़ बनाएं। तो आज मैं पापड़ की ही रेसिपी लेके आई हूँ। सबसे पहले चावल को, जितना भी चावल आपका बचा हुआ है, एक दूसरे बर्तन में रख लें। वीडियो को पूरा देखिएगा। चावल के पापड़ दो तरह से बनाए जाते हैं। एक बचे हुए चावल को डायरेक्टली पीस के और बना दिया जाता है, लेकिन वो वाला चावल के पापड़ सूखने के बाद बिखर जाता है और उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आता है। और आज जो मैं बता रही हूँ उस तरीके से आप एक बार बना के देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए। देखिए, इसमें डाल देना हमें स्वाद के अनुसार नमक। चावल में यदि आप पहले से नमक डाल के बनाए हुए हैं तो आप नमक थोड़ा कम ही डालिएगा, हिसाब से डालिएगा। चावल में बहुत कोई नमक डाल के बनाते हैं और बहुत कोई प्लेन बनाते हैं। अब इसमें डाल देना है जितना हमारा चावल था उतना पानी, और नमक के साथ हमें पहले चावल को थोड़ा सा इस तरीके से मैश करना है। तो पाँच मिनट आप चावल को बहुत अच्छे से पानी के अंदर नमक के साथ मैश कीजिएगा। इससे क्या होगा, चावल हमारा थोड़ा सॉफ्ट होगा, क्योंकि ये फ्रिज में रखा हुआ चावल टाइट हो जाता है, थोड़ा कड़ा हो जाता है। जितना हमारा चावल है उसका डबल पानी इसमें डाल दीजिए। और बहुत ज़्यादा पानी इसके लिए डाल रही हूँ क्योंकि आप बाद में इसमें चाहेंगे तो कच्चा पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। पानी यदि ज़्यादा भी हो जाए चावल में तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको बताऊंगी इसका पानी का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं बाद में। चावल में अच्छे से पानी डाल दी हूँ जितना कि चावल हमारा एकदम पानी के अंदर डूब जाए। तो चलिए अब इसी से पापड़ बना के आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से आज पापड़ बनाना है। इसमें डालना है एक चम्मच तेल। तेल डालने से ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, ना ही बर्तन में चिपकेगा और ना ही जब आप पापड़ बनाएंगे तो वहाँ पर आपको दिक्कत होगा। सरसों का तेल यहाँ पर आपको नहीं डालना है, रिफाइंड तेल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। एक चम्मच ही डालिएगा क्योंकि हमारा चावल एक ही कटोरी था, दो कटोरी है तो आप सारे सामग्री को ज़्यादा करके डाल दीजिएगा। पापड़ बनाने के लिए यहाँ पर ली हूँ कुकर, और कुकर में डाल देना है आधा कप पानी। और जो चावल के ऊपर पानी है, जो कि आपको नाप के दिखाई हूँ, पानी नाप के दिखाने का ये कारण है कि आप अच्छे से समझ लें।
तो वही चावल वाला पानी इसके कुकर के अंदर डाल देना है और थोड़ा सा पानी चावल के साथ ही रहने देना है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा और छोटा सा जो घंटी का निशान है उसे भी एक बार क्लिक कर दीजिएगा, तभी हमारे सारे वीडियो का अपडेट आपको मिलते रहेगा। पानी को थोड़ा गर्म होने देना है, इसके लिए इसके ऊपर डाल दीजिए कुकर का ढक्कन और पानी को हल्का सा गर्म होने दीजिए। देखिए पानी गर्म हो चुका है। अभी इसके अंदर हमें कुछ भी नहीं डालना है, डायरेक्टली जो चावल रखी हूँ पानी में डुबा के उसी चावल को इसके अंदर डाल देना है। अभी चावल आपको पकाना कैसे है वो भी मैं आपको बताती हूँ। यदि आपका चावल कुकर में बना हुआ है, कुकर का बना हुआ चावल होगा तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर या चावल का आटा अलग से नहीं डालिए। और यदि आप डेगची में, पतीले में बनाए होंगे चावल को तो उसका मार निकला हुआ होता है, तो आपका जो चावल का पापड़ है उसको टूटने से बचाने के लिए आप दो चम्मच कॉर्नफ्लावर को अलग बर्तन में थोड़ा पानी के साथ घोल के जब चावल आपका पकने लगे, जैसे कि अभी देखिए अभी पकने लगा है, तो इसमें डाल देना है और खुला ही कुकर को थोड़ा देर पकाना है। देखिए चावल में कितना ज़्यादा झाग आ रहा है। यदि आप तुरंत ही कुकर बंद कर देंगे तो इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा है, सीटी से पानी बहुत ही ज़्यादा फेंकने लगता है। तो थोड़ा सा दो से तीन मिनट तक हमें खुले में इसे पकाना है, थोड़ा झाग इसका कम हो जाए। तो ये कुकर का बना हुआ चावल था फ्रेंड, तो इसके लिए ना ही इसमें कॉर्नफ्लावर यूज कर रही हूँ और ना ही अलग से चावल का आटा यूज कर रही हूँ। आप ऐसे भी बना सकते हैं, यदि आपके पास नहीं है तो आप बना लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन होता है ना कभी कभार आप चावल किस टाइप का यूज कर रहे हैं घर में, तो पापड़ सूखने के बाद टूटने का डर रहता है, तो इसके लिए थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर घोल के इसमें डाल दीजिएगा। अभी देखिए आँच को बिल्कुल लो कर देना है। देखिए लो करने के बाद अब कुकर में ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगा के तीन सीटी आने देना है इसमें। पूरा पूरी लो फ्लेम पर तीन सीटी इसे पकाइएगा, जिससे चावल हमारा बहुत अच्छे से पक के थोड़ा सा चिपचिपा भी हो जाएगा। और ये वाले पापड़ को आप जब तक चाहें स्टोर करके रख सकते हैं। और पापड़ बनाने का, जैसे बचे हुए चावल का पापड़ बनाने का कोई सीज़न नहीं होता है, क्योंकि सीवन, सीज़न पे थोड़े ना चावल बनता है हम लोगों के घर में। चावल तो रोज़ ही बनता है, थोड़ा बहुत बच ही जाता है, तो आप इसे जब चाहें पापड़ बना के और सुखा सकते हैं। आपके यहाँ धूप है तो धूप में सुखा लें, और नहीं है तो आप पंखे के हवा में भी इसे सुखा सकते हैं। लेकिन धूप में सुखा हुआ पापड़ अच्छा होता है, जल्दी सूख जाता है।
चावल में तीन सीटी आ चुका था और अच्छे से कुकर को ठंडा होने देने के बाद इसका ढक्कन खोलना है, जिससे कि थोड़ा देर और अच्छे से पक जाए। और आप देख पा रहे हैं कि इसके अंदर काफ़ी आपको पानी पानी सा लग रहा होगा। तो सबसे पहले हमें चावलों को ठंडा करना है। ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसका आप पापड़ नहीं बना सकते हैं। तो इस तरीके से फैला हुआ कोई बर्तन में आप सारे चावल को खाली कर लें और ठंडा होने के लिए थोड़ा देर पंखा चला के उसके नीचे आप डाल दें तो ये झटपट से ठंडा हो जाएगा। यदि आपके पास टाइम है तो आप कोई दूसरा काम जब तक कर लें तब तक ये चावल ठंडा होके तैयार हो जाएगा। इसके ऊपर देखिए जो पानी है, यदि आपको लगे कि पानी इसमें एक्स्ट्रा है तो पानी को निकाल लेना है। आपको बताती हूँ कि कब पानी को आपको निकालना है और यूज कब करना है। चावल ठंडा हो चुका है। अब इस सारे चावल को डाल देना हमें मिक्सर जार में। तो यहाँ पर बड़ा वाला जार ले रही हूँ, जिससे कि एक ही बार में ये सारे चावल पीस के तैयार हो जाएंगे। फ्रेंड्स, आपको उड़द दाल के पापड़, चने दाल के पापड़, कोई भी तरह की पापड़, बेसन के पापड़ एकदम अलग तरीके से बनाना है, बिना आटा गूँथे हुए, बिना पापड़ बेले हुए। तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूँगी। टमाटर के पापड़ बनाने हैं, लौकी के पापड़ बनाने हैं, तो सारे पापड़ हमारे चैनल पर अपलोडेड है। आप कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूँगी। लिंक टच करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो देखिए अभी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा हमें पानी पानी सा लग रहा है, तो पानी को अलग निकाल लेना है। और यदि चावल पीसते हुए इसमें बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा हो जाए, आपको लगे कि इसमें पानी का ज़रूरत है, तो आप इस वाले पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि बाद में कम चावल, कम पानी में आप चावल पकाते हैं और इसमें पानी घटता है तो फिर आपको अलग से पानी डालिएगा तो वो ठंडा वाला तो आपका पापड़ फटेगा। इसके वजह से थोड़ा सा चावल के साथ ज़्यादा पानी डाल के उबालिए। अब chawal ke Papad के अंदर ज़रा अलग सा स्वाद लाने के लिए इसमें डालना एक इंच के अदरक का टुकड़ा, आधा ही डालिएगा बारीक बारीक कट करके। और चाहे तो हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसमें लाल मिर्ची डालूंगी, इसके लिए हरी मिर्ची नहीं डाल रही हूँ। अब चावल को बहुत अच्छे से बारीक करके पीसना है, एक भी चावल का दाना इसमें ना बचे। तो इसे पीसने के समय में थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल और करना पड़ा था हमें, बस थोड़ा सा देख पा रहे हैं एकदम घोल बहुत ही चिकना सा तैयार हो चुका है। और चावल के घोल को ना ही बहुत ज़्यादा हमें पतला करना है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा करना है, क्योंकि जब आप चावल को पीस के थोड़ा देर रखते हैं तो ये गाढ़ा हो जाता है थोड़ा सा और। तो सारे घोल को निकाल लेना है अलग बर्तन में और इसमें मिलाना है कुछ चटपटा सा मसाला। तो आपको बताती हूँ कि इसके अंदर आप क्या मसाला डालेंगे जो पापड़ देखने में भी अच्छा बनेगा और खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट, पता ही नहीं चलेगा इसे आपने बचे हुए चावल से बना के तैयार किया है। जैसे कि चावल का पापड़ होता है बिल्कुल वैसा ही स्वादिष्ट बनेगा।
और देखिए इसे दिखाती हूँ कि कितना पतला है। देखिए बहुत ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा, तो पहले पानी निकाल लेना है। यदि आपको अभी के समय में भी इसमें पानी कम लगेगा तो जो गर्म पानी चावल से निकला हुआ है उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि ये चावल के साथ ही पका हुआ है पानी। अब इसमें डालना है जीरा एक छोटा चम्मच, क्योंकि कम ही चावल का घोल है, इसी के अनुसार से हमें इसमें मसाले और नमक भी ऐड करने हैं। नमक तो पहले ही डाला गया है, तो इसमें डाला गया जीरा और साथ में डालूंगी चिली फ्लेक्स। लाल मिर्ची को दरदरा कूट के या बारीक बारीक काट के आप डाल सकते हैं। पापड़ में देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और चटपटा भी बन जाता है इससे, और आपके पापड़ का कलर भी चेंज नहीं होता है। आप लाल मिर्ची नहीं डालना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा दरदरा कूटा हुआ काली मिर्च डाल सकते हैं या मिर्ची का पाउडर भी आप डाल दीजिए, और नहीं तो जब आप चावल पीस रहे हो साथ में दो से तीन हरी मिर्ची को डाल सकते हैं पीस के। आधा छोटा चम्मच के जितना डालना है हमें कलौंजी, और सारी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसे थोड़ा देर रख दीजिएगा रेस्ट करने के लिए चावल के घोल को, जिससे ये थोड़ा सा और जम जाए। जमने के बाद इसका पापड़ बना के आपको दो चार पापड़ बना के यहाँ पर दिखा देती हूँ। तो देखिए पाँच मिनट छोड़ दी थी, जिससे मसाला सभी हमारा इसके अंदर जो है फूल गया है बहुत अच्छे से, और ये घोल तैयार हो चुका है पापड़ बनाने के लिए। पापड़ बनाने के लिए यहाँ पर कोई भी आप पॉलीथीन ले लें, मैं यहाँ पर छोटा सा पॉलीथीन लेके आपको सिर्फ दो से चार पापड़ बना के दिखाती हूँ, और इसी तरीके से सारे पापड़ बनाना है। तो धूप में कैमरा काम नहीं अच्छे से करता है फ्रेंड, तो इसके लिए थोड़ा सा यहाँ पर दिखा देती हूँ बनाने का तरीका, और सारे पापड़ को धूप में ही डाल दूँगी, क्योंकि इतना गीला गीला सा ये होता है, एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में ये पूरा बिखर जाएगा। पॉलीथीन के ऊपर थोड़ा सा तेल लगा के पॉलीथीन को चिकना कर लें और इस पे थोड़ा थोड़ा सा आप बड़ा छोटा जैसा चाहे वैसा पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं। और पापड़ को डालने के बाद बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, बस हल्का सा डाल के और शेप हल्का सा दे दें। देखिए कुछ इस तरीके से। धूप में बनाइएगा तो धूप का सूखा हुआ पापड़ का कलर भी बहुत अच्छा होता है और जल्दी से सूख भी जाता है, क्योंकि ये बचे हुए चावल का पापड़ है, तो जितना जल्दी सूख जाए उतना ही अच्छा बन के आएगा। तो चलिए इसी तरीके से बना के फिर सूखने के बाद दिखाती हूँ। फ्रेंड्स पापड़ हमारा देखिए इसे दो दिनों तक अच्छे से सुखाई हूँ, क्योंकि अभी तो धूप उतना अच्छा आ नहीं रहा है, तो दो दिनों तक बहुत अच्छे से सुखाई हूँ। और पापड़ देखिए कितना ही पतला पतला सा बन के आया है, देख पा रहे हैं। और इसका कलर भी देखिए एकदम सफ़ेद सफ़ेद सा है।
बहुत ही अच्छा चटपटा मसालेदार पापड़ बनके तैयार हुआ है, वो भी एकदम आसान तरीके से। तरीका यदि आप अच्छे से देख लेंगे तो आपको बार बार पापड़ बनाने का मन करेगा और जानबूझ के हर रोज़ थोड़ा सा चावल ज़्यादा ही बनाएंगे कि चलो चावल का चावल भी हो जाएगा और थोड़ा सा चटपटा पापड़ भी घर में बन जाएगा। पापड़ को फ्राई करने के लिए देखिए तेल गरम करके और इसमें पापड़ को डालना है। देख पा रहे हैं पापड़ का कलर, क्योंकि इसके अंदर ना ही बेकिंग सोडा ना ही खा, पापड़ खार कुछ का भी इस्तेमाल नहीं की हूँ। एकदम सिंपल तरीके से पापड़ बना के दिखाई हूँ। वीडियो अच्छा लगा होगा फ्रेंड तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। बन के तैयार है बचे हुए चावल के एकदम खस्ता कुरकुरे मसालेदार पापड़। बड़े हो या बच्चे सभी कोई चाव से खाएंगे। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.